Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. ये येलो रेन लिली है और इसकी पत्तियां कुछ दिन पहले ही हमने कट की हैं, तो अभी हम सोच रहे हैं कि इसको रिपॉट करते हैं। और इसको निकालने का तरीका पॉट से ये है कि साइड साइड से आपको मिट्टी को हल्का हल्का इस तरह से बाहर निकालना होगा, क्योंकि अगर आप बीच में से मिट्टी निकालेंगे तो जो बल्ब हैं वो कट सकते हैं। इसीलिए साइड से हल्की हल्की मिट्टी को हटाया और इसको ऐसा का ऐसा बाहर निकाल लिया। बल्ब वाले plant थोड़े बहुत कट फट जाते हैं तो उसमें कोई परेशानी की बात नहीं है, वो दोबारा से ग्रोथ कर लेते हैं और plant फिर से हरा भरा हो जाता है। तो अभी इसको हमने बाहर निकाला, देखिए रूट्स अच्छे से फैल चुकी हैं। मिट्टी आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा हार्ड या बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है। तो अब इसको सबको अलग करेंगे और जो बल्ब वाले plant होते हैं वो लगातार मल्टीप्लाई होते हैं, इसीलिए इनको रिपॉट करना ज़रूरी होता है, क्योंकि जो बेबी बल्ब है उनको हम हटा सकते हैं और जो मैच्योर बल्ब हैं यानी हेल्दी बल्ब हैं उनको हम दोबारा से लगा सकते हैं। अब ये एक ऑक्सैलिस का बल्ब है जो कि हर पॉट में आपको मोस्टली देखने के लिए मिल जाएगा, तो इसको हटा देना चाहिए, ये जगह घेरता रहता है। तो इसीलिए इस तरह की रिपॉटिंग से ये फ़ायदा भी हो जाता है कि जो वीड्स हैं या जो कोई भी बेकार पौधे हैं वो भी निकल जाते हैं। अब देखिए कितने हेल्दी बल्ब हैं, लेकिन इसमें बीच बीच में छोटे छोटे बल्ब भी आपको दिखाई दे रहे होंगे जो बहुत ही ज़्यादा छोटे हैं। ये वो बल्ब हैं जो बीज से अपने आप ग्रो हुए हैं, क्योंकि येलो रेन लिली में काफ़ी बीज बनते हैं और वो बीज गिरते भी रहते हैं कलेक्ट करने के बाद भी, और जब उनको नमी मिलती रहती है तो वो अपने आप ग्रो हो जाते हैं। तो इस तरह के छोटे-छोटे जो बल्ब हैं वो भी अलग हो जाएंगे। तो अभी देखिए जो हेल्दी बल्ब हैं उनको हम रोक लेंगे और जो बेकार बल्ब हैं यानी एक्स्ट्रा हैं उनको हम अलग कर देंगे। तो ये हेल्दी बल्ब हैं, इनको हम रीग्रो करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले इनको अलग-अलग कर लेते हैं और छांट लेते हैं जो हेल्दी हैं। मिट्टी के लिए आधी मिट्टी आधा खाद मिक्स कर सकते हैं और बाद में भी एक्स्ट्रा फर्टिलाइज़र आप ऊपर से एक लेयर बना सकते हैं। अब ये कॉनिकल शेप वाला जो पॉट है इसको हम दूसरे plant के लिए रखेंगे और ये बल्ब इस गोल वाले पॉट में लगाएंगे। इसमें बल्ब बेकार नहीं होंगे क्योंकि ये जो पॉट है ये नीचे की तरफ से गोल है और ऊपर की तरफ से थोड़ा ये चौड़ा है, यानी स्पेस अच्छा है जहाँ पे बल्ब रखे जाएंगे। तो इसीलिए हम इसी पॉट का यूज़ करने वाले हैं। वैसे जो गोल पॉट होते हैं उसमें हम आपको बल्ब वाले plant लगाने को मना करते हैं, लेकिन ये सही रहेगा। तो अब ड्रेनेज होल जो है उस पर एक पत्थर रख देंगे, इससे ड्रेनेज सिस्टम अच्छा बनता है। कुछ लोग डायरेक्ट सॉइल भर देते हैं, तो वो काम आप ना करें। आप चाहे तो नीचे एक लेयर थोड़े छोटे-छोटे कंकड़ पत्थर की भी बना सकते हैं। अब पॉटिंग मिक्स भरने के बाद बीच में एक लेयर अगर आप खाद की बना देते हैं तो ये plant को बहुत फ़ायदा देती है, क्योंकि एक लेयर खाद की रहेगी तो जैसे जैसे रूट्स फैलेंगी वैसे वैसे उसको अंदर मिट्टी में भी खाद मिल जाएगा। और वापस से थोड़ा पॉटिंग मिक्स भर देते हैं और बीच में यहाँ पर भी एक लेयर हम बना देंगे। ये लेयर्स बनाने में बहुत फ़ायदा होता है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
अगर आपको पॉटिंग मिक्स भी नहीं बनाना तो आप ऐसे कर सकते हैं, एक लेयर मिट्टी की बनाइए, एक लेयर खाद की बनाइए, फिर से एक लेयर मिट्टी की बनाइए, फिर से एक लेयर खाद की बनाइए। तो इस तरह से आपको स्पेशल पॉटिंग मिक्स भी बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी जो हेल्दी बल्ब हैं वो हम अलग कर लेते हैं और इनकी रूट्स को ट्रिम कर देते हैं। इस तरह से बल्ब बेकार नहीं होते हैं, क्योंकि काफ़ी व्यूअर सोचते हैं कि हमारा बल्ब बेकार तो नहीं हो जाएंगे, तो बिल्कुल बेकार नहीं होंगे। और ये हैं वो छोटे बल्ब जो बीज से अपने आप ग्रो हो गए हैं। तो आप देखिए Itne Chote Chote Bulb भी होते हैं, दोनों को कंपेयर आप कर सकते हैं। तो आप सभी बल्ब को ठीक कर लेते हैं और ये जो ऊपर वाला हिस्सा है इसको भी आप कट कर सकते हैं। पत्तियां हैं तो पत्तियों को भी कट कर दीजिए और ये काम आप हर बल्ब में कर सकते हैं, यानी अमेरिलिस में, फुटबॉल में या इस रेन लिली में, किसी भी बल्ब में आप कर सकते हैं। कुछ रेन लिली के बल्ब हमने मिट्टी से बाहर निकाल लिए थे, उनको सेव कर लिया था, अब उनको भी हम दोबारा लगा देने वाले हैं। और इस तरह से आप पॉट को रखा भी रहने दे सकते हैं पूरी सर्दियों, और अब फरवरी में आकर उनको बाहर निकाल कर रीग्रो कर सकते हैं, यानी दोबारा लगा सकते हैं। तो अब हमने इनको बाहर निकाल लिया और अब इनको हम जो जो छांट लिए हमने, जो हेल्दी हैं, उनको इस तरह से सेट कर देंगे मिट्टी में। ज़्यादा अंदर मिट्टी में नहीं लगाना है बल्ब को, ज़्यादा बाहर भी नहीं रखना है। और इस तरह से लेवल चेक कर लीजिए और सारे बल्ब हमने लगा दिए हैं। साइड साइड में नहीं रखा है क्योंकि जब इनको बाहर निकालना होता है तो साइड से मिट्टी को हटाते हैं, तो इसीलिए साइड में हमने नहीं लगाया है, बीच बीच में बल्ब लगाए हैं और ऊपर से फिर से पॉटिंग मिक्स भरकर और इसमें पानी दे देंगे। हमारे बल्ब तैयार हैं। अब ये मार्च तक न्यू ग्रोथ कर लेंगे, न्यू शूट्स इसमें आ जाएंगी। तो थोड़ा पेशेंस रखिएगा, वेट कीजिएगा, न्यू ग्रोथ जल्दी ही हो जाएगी। इस चीज़ का बस ये फ़ायदा होता है जितने एक्स्ट्रा बल्ब हैं वो निकल गए हैं, केवल मैच्योर बल्ब पॉट में है तो अब फ्लावरिंग होगी तो बहुत अच्छे से होगी। ये एक्स्ट्रा बल्ब जो है या तो हम ज़मीन में लगा देंगे या देखते हैं इनका क्या करेंगे। ये पिंक फेरी लिली के बल्ब हैं, इनको भी हमने निकाल कर रखा है अभी कुछ दिन पहले और इनको भी अब दोबारा लगा देने वाले हैं। ऐसे ही एक और पॉट है येलो रेन लिली का, इसको भी हम ऐसे ही लगा देंगे। इसमें भी ये जो छोटे छोटे प्लांट्स हैं ये सभी सीड से बन गए हैं, तो इसीलिए इनको भी बाहर निकालना ज़रूरी है और हेल्दी बल्ब रखेंगे तो अच्छी फ्लावरिंग होगी। और किसी भी प्लांट के बल्ब को लगाने के बाद आप धूप में भी रख सकते हैं, छाया में भी रख सकते हैं, जहां आपको रखना है रखिए। इसको शेड की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती है। कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछिएगा। Thank you.